नमस्कार, मैं मनीष स्वागत करता हूँ आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, दो डिग्री पे रिलेटेड मैंने तीन वीडियो बनाए हैं। एक तो तीन साल पहले बनाए थे और दो वीडियो अभी हाल ही फ़िलहाल में बनाए हैं। और एक वीडियो तो मैंने आपको एमपी हाई कोर्ट के जो जज हैं उनका वीडियो आपको दिखाया था। उन्होंने कैसे जो एक शिक्षा बोर्ड थी जिसने रिक्रूटमेंट किसी बच्चे का रद्द कर दिया था क्योंकि उनके पास दो डिग्री रेगुलर थी एक ही समय में, तो उस पे बच्चे थोड़ा सा अवेयर हुए और आरटीआई लगाए और आरटीआई के माध्यम से हम आपको यहाँ पे दिखाएंगे कि रेलवे का क्या जवाब आया है और किस भाई ने मुझे आरटीआई भेजा है। मैंने आपको नंबर भी दिया, तो आपके पास भी कोई आरटीआई वगैरह या कुछ इन्फॉर्मेशन है तो आप मुझे शेयर कर सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे पहले वीडियो शुरू हो मैं आपको बता दूं कि टेक्स्ट बुक का सिलेक्शन मेरा हक सेल स्टार्ट हो गया है चौदह से पंद्रह अप्रैल के बीच। यहाँ पर आप ईयरली मॉक टेस्ट पास जो खरीदते हैं प्रो पास, जिसका कि दाम सात सौ के तकरीबन था, उसको घटा के थ्री सेवन एट कर दिया गया है। ERMANISH कूपन कोड जरूरी यूज कीजिएगा जिससे कि आपको बारह परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। प्लस आप अगर सिलेक्शन ले लेते हैं किसी भी एग्जाम में तो आपको ये भी पैसा रिफंड कर दिया जाएगा। कोई भी एग्जाम इंडिया की तैयारी कर रहे हैं सभी का मॉक टेस्ट यहाँ पे मिल जाएंगे। चूँकि नंबर ऑफ कैंडिडेट इतने ज़्यादा होते हैं कि जिससे कि आपको एक्चुअल एग्जाम का फील आएगा कि इतने भीड़ में आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। लगभग इंडिया के तमाम तकरीबन नाइन्टी फाइव परसेंट जो अभ्यर्थी है सभी के पास ये टेक्स्ट बुक का पास है, तो आप भी इसको खरीद सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। तो मैं बात कर रहा था कि ये जो आपके आरटीआई है श्री चंदन कुमार ने लगाया है और मुझे व्हाट्सएप पे भेजा है। आप भी मुझे व्हाट्सएप पे कोई भी इंफॉर्मेशन होती है आप मुझे भेज सकते हैं। मैं आपको हाँ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि कॉल थोड़ा सा अवॉइड कीजिएगा क्योंकि ऑफिस आवर में रहते हैं, उठाना पॉसिबल नहीं होता है। बॉस के सामने ऑब्वियस है कि आप अपने सीनियर के सामने कॉल नहीं उठा सकते क्योंकि काम और सरकारी काम में बाधा भी हो सकती है, इसलिए कॉल हम उठाने की कोशिश नहीं करते, लेकिन आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपको रिप्लाई दे दिया जाएगा आ, आपके जेन्युइन क्वेश्चन का, ठीक है। हालांकि जेन्युइन क्या सभी का हम रिप्लाई देते हैं, लेकिन थोड़ा टाइम लग जाता है। नंबर नोट कर लीजिए, चौरासी zero five nine nine three five zero seven. इस पर आपके पास कोई भी इन्फॉर्मेशन है आप मुझे शेयर कर सकते हैं। चलिए बात कर रहे थे कि जो आपका ये आरटीआई का रिप्लाई आया है, आप देखेंगे कि इसमें जो आपका बारह तारीख के यहाँ पे एक्शन डेट बारह तारीख को ये इस पे एक्शन लिया गया था। अब इसमें जो चीज़ें दी गई है देखिएगा, इन्होंने पूछा था कि क्या ड्यूअल डिग्री जो कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि बीए भी कर रहे हैं और रेगुलर कोर्स से आपने आईटीआई भी कर रखा है, या बहुत सारे ऐसे भी हैं कि जिन्होंने लेकिन बीएड भी कर रखा है सेम ईयर में और बीएससी भी कर रखा है सेम ईयर में, तो इस तरह से जो चीज़ें हैं वो फंस जाती है मामला। तो उस संदर्भ में कई बार नौकरियां चली जाती है, तो उसी के रिगार्डिंग पूछा गया था, ये रेलवे से ही पूछा गया था। अब देखिएगा जो आपका है किससे पूछा गया था, रांची बोर्ड से पूछा गया था, RRB railway recruitment board Ranchi. तो इसमें ये बताया गया, इन्होंने आंसर दिया कि it Can not say anything without verifying certificate. तो चूँकि सर्टिफिकेट का मामला है तो सिर्फ इन्होंने क्वेश्चन पूछ दिया, तो क्वेश्चन सिर्फ पूछने से नहीं होगा, वो सर्टिफिकेट देखेंगे कि क्या एक्चुअल में मैच कर रहा है और क्या ये दोनों सर्टिफिकेट रेगुलर के हैं, क्या पॉसिबल है कि दोनों जगह डिग्री डिग्रियाँ मिल सकती है। तो ये आपके सर्टिफिकेट देख के ही पता चल पाएगा। तो इसीलिए इन्होंने लिखा है रिप्लाई में, it can not be anything without verifying certificate, it is decided during document verification. यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दिन आप पकड़े जाएंगे कि आपने जो ड्यूल डिग्री ली है, यानी कि आपने आईटीआई भी कर रखा है और आपने बीए भी कर रखा है या बीएससी भी कर रखा है या आपने ट्वेल्थ कर रखा है और उसी समय आपने आईटीआई भी कर रखा है, दोनों डिग्रियां लगा रहे हैं। तो इस तरह के जो मामले हैं वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय रेलवे देखती है। और पहले यहाँ पे आंसर नहीं इन्होंने बताया है कि रद्द किया जाएगा कि क्या किया जाएगा, लेकिन हाँ मैंने आपको सजेशन दिया है कि अगर आपने गलती कर दी है, चूँकि गलती हर इंसान करता है, हम करते हैं, आप करते हैं, कोई भी ऐसा चूँकि इंसान है तो गलती करेगा ही। तो आ, कहने का मतलब यह है कि अगर आपने गलती कर दी है तो उसका क्या सॉल्यूशन है, कैसे आप इसको आ, मतलब कि छुपा सकते हैं, बच सकते हैं, या आ, कहाँ पे दोनों डिग्री यूज किया जा सकता है। जैसे सपोज आपने आईटीआई भी कर रखा है और बीएससी भी कर रखा है, तो क्या दोनों का यूटिलाइजेशन कर सकते हैं? तो कर सकते हैं। मैंने उसका सॉल्यूशन भी बताया था कि दोनों का कब कर सकते हैं और किस संदर्भ में नहीं कर सकते हैं। ये आपके अपने इंटेलेक्चुअल पे डिपेंड करता है कि कब करना है कब नहीं करना है। हालांकि मैंने आपको सजेशन दिया है कि कहाँ पे करना है, कि अगर आप ये देखिए कि आप रेलवे के लिए भाग रहे हैं और आपको लग रहा है कि हम आईटीआई के बेसिस पे ही जॉब ले पाएंगे, बीएससी के या बीए के बेसिस पे हमसे सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, तो आप वहाँ पे आईटीआई की प्राथमिकता दें। लेकिन जैसे ही आप टीचर्स की जॉब करना चाह रहे हैं या एसएससी के जॉब करना चाह रहे हैं, जहाँ पे ग्रेजुएशन पे आपको लग रहा है कि ग्रेजुएशन पे हम निकाल सकते हैं एग्ज़ाम, तो वहाँ पे आप आईटीआई छुपाइए और आप ग्रेजुएशन के साथ आगे बढ़िए। लेकिन अगर रेलवे की ओर जा रहे हैं तो रेलवे में आप ग्रेजुएशन छिपाइए और आईटीआई को आगे बढ़ाइए। और ऐसा नहीं है कि रेलवे और एसएससी बोर्ड दोनों मर्ज है जिससे कि आपका डेटा मैच कर लेगा। चूँकि रेलवे अलग है, एसएससी अलग है या आपके स्टेट बोर्ड अलग है, तो आप कहीं एक को छुपा रहे हैं, कहीं एक को शो कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि आ, सभी जगह से उसका मैचिंग होगा। आपका एक बोर्ड में एक ही डिग्री के साथ आगे बढ़िए। ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि अगर एसएससी में आप आईटीआई दिखा दिए तो फिर इसको छुपा लीजिए, या रेलवे में आईटीआई दे दिए तो आप बीएससी को छुपा लीजिए, एसएससी में आप आईटीआई को छुपा लीजिए, या अपने स्टेट गवर्नमेंट के जो जितने भी जॉब आते हैं तो उसमें आप अपना आईटीआई को छुपा लीजिए और ग्रेजुएशन के साथ बढ़िए। हालांकि स्टेट बोर्ड में भी बहुत सारे अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं, जैसे आपके पावर होल्डिंग के डिपार्टमेंट हो गए, इलेक्ट्रिक वाला, तो वहाँ पे आप आईटीआई लगा सकते हैं। जो आपका और भी है बी बीएससी उसको छुपा सकते हैं, या आप एसएससी के लिए अप्लाई कर रहे हैं इंटर स्तरीय या ग्रेजुएशन स्तरीय एसएससी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पे आप उसमें आईटीआई की ज़रूरत ही नहीं, तो आईटीआई छुपा लीजिए। तो ये आ, मैंने प्रॉपर आपको सजेशन दिया है। आशा करते हैं इस वीडियो के बाद आप समझ पाए होंगे कि दोनों डिग्रियाँ कैसे आपको मैक्सिमाइज तरीके से यूज करनी है। इसी तरह के वीडियो के लिए बने रहेगा चैनल के साथ। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।